हाय नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं राष्ट्रमंडल खेल से संबंधित कुछ मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आने वाले exam railway loco pilot, group D technician जो भी एग्जाम होने वाले हैं सभी एग्जामों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक देखिए। एक बात और दोस्तों, यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए ताकि जो वीडियो मैं अपडेट करूँ आप आसानी से देख सकें। और दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करना मत भूलें। चलिए शुरू किया जाए। पहला सवाल है, राष्ट्रमंडल खेल का शुरुआत कब हुआ? तो दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल का शुरुआत उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हुआ था और प्रथम राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन हैमिल्टन कनाडा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल में भारत प्रथम बार भाग कब लिया था? तो दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल में भारत प्रथम बार उन्नीस सौ चौंतीस में भाग लिया था, जो कि दूसरा राष्ट्रमंडल खेल था और इसका आयोजन लंदन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन कितने वर्ष पे होता है? दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन प्रत्येक चार वर्ष पे होता है। अगला सवाल है, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल 2018 का समापन कहाँ हुआ? तो दोस्तों इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल 2018 का समापन गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में हुआ और ये चार अप्रैल से लेकर पंद्रह अप्रैल तक चला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल 2018 के प्रारंभ में ध्वजवाहक, भारत का ध्वजवाहक कौन था? इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल 2018 के प्रारंभ में भारत का ध्वजवाहक कौन था? तो आंसर हो जाएगा पीवी सिंधु। दोस्तों ये क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा इस पर ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन जरूर एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला सवाल है, राष्ट्रमंडल खेल 2018 के भारत की तरफ से समापन ध्वजवाहक कौन था? तो आंसर हो जाएगा एम सी मैरी कॉम। दोस्तों प्रारंभ का ध्वजवाहक पीवी सिंधु और समापन का ध्वजवाहक M C Mary Kom. Next question है, राष्ट्रमंडल खेल 2018 में सर्वाधिक पदक किस देश ने जीता? राष्ट्रमंडल खेल 2018 में सर्वाधिक पदक किस देश ने जीता? तो आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया ने। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ अंठानवे पदक जीतने के साथ ये प्रथम स्थान हासिल किया है और एक सौ अंठानवे पदक में 80 स्वर्ण, उनसठ रजत और उनसठ कांस्य पदक है। दूसरा स्थान इंग्लैंड को मिला है। इंग्लैंड कुल एक सौ छत्तीस पदक जीता है। एक सौ छत्तीस, एक सौ छत्तीस पदक में पैंतालीस स्वर्ण, पैंतालीस रजत और छियालीस कांस्य पदक है। और तीसरा स्थान भारत को मिला है। भारत कुल छियासठ पदक जीता है, जिसमें से छब्बीस स्वर्ण, बीस रजत और बीस कांस्य पदक है। और चौथा स्थान कनाडा को मिला है। कनाडा कुल बिरासी पदक जीता है, जिसमें पंद्रह स्वर्ण, चालीस रजत और चाल सत्ताईस कांस्य पदक है। दोस्तों ये क्रमांक जो क्रमांक की गणना जो है वो स्वर्ण पदक पदक के आधार पे होता है। जो देश ज़्यादा स्वर्ण पदक जीतता है उसके आधार पे उसका क्रम, क्रम दिया जाता है। इसी वजह से कनाडा कुल बिरासी पदक जीता है, फिर भी इसे चौथा स्थान मिला है। और भारत छियासठ पदक जीता है, फिर भी इसे तीसरा स्थान मिला है, क्योंकि भारत का स्वर्ण पदक कनाडा के स्वर्ण पदक से ज़्यादा है। यानी कि भारत जो है स्वर्ण पदक छब्बीस स्वर्ण पदक जीता है और कनाडा मात्र पंद्रह स्वर्ण पदक जीता है, जिसके वजह से कनाडा सर्वाधिक पदक जीतने के बावजूद, कुल बिरासी पदक जीतने के बावजूद इसे चौथा स्थान मिला है और भारत मात्र छियासठ पदक जीता है, जिसकी वजह से स्वर्ण पदक की संख्या भारत का सर्वाधिक है, जिसकी वजह से इसे तीसरा स्थान मिला है। तो इस पर आप ध्यान दीजिएगा, ये जो क्रमांक की गणना जो है वो स्वर्ण पदक के आधार पर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत कुल कितने पदक जीता है? तो दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत कुल छियासठ पदक जीता है, जिसमें 26 स्वर्ण, 20 रजत और 20 कांस्य पदक है और भारत का स्थान तीसरा है। राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत का तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। प्रथम स्थान ऑस्ट्रेलिया का है, दूसरा स्थान इंग्लैंड का है और तीसरा स्थान भारत का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत कुल कितने खेलों में हिस्सा लिया? तो दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत कुल 16 खेलों में हिस्सा लिया है। अगला सवाल है, राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत की तरफ से कुल कितने खिलाड़ी भाग लिया? तो आंसर हो जाएगा 218 खिलाड़ी। दोस्तों 218 खिलाड़ी में महिला खिलाड़ी की संख्या 103 था और पुरुष खिलाड़ी की संख्या 115। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की तरफ से सबसे कम उम्र में गोल्ड मेडल जीतने वाला खिलाड़ी कौन बना? तो दोस्तों 2018 के राष्ट्रमंडल खेल में अनिस भनवाला ने एक रिकॉर्ड बनाया है, जिस जो कि सबसे भारत का सबसे कम उम्र का गोल्ड मेडल जीतने वाला बना है। और अनिस भनवाला का संबंध किस क्षेत्र से है? तो निशानेबाजी से। ये अनिस भनवाला जो है मात्र पंद्रह वर्ष की उम्र में ये भारत को गोल्ड मेडल जिताया है और ये एक रिकॉर्ड बनाया है ये 2018 के राष्ट्रमंडल खेल में सबसे कम उम्र में गोल्ड मेडल जीतने वाला खिलाड़ी बन गया है अनिस भनवाला। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिस भनवाला का संबंध किस खेल से है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जरूर एग्जाम में पूछा जाएगा। अनिस भनवाला का संबंध किस खेल से है? तो आंसर हो जाएगा निशानेबाजी से। अगला सवाल है, भारत राष्ट्रमंडल खेल 2018 में सर्वाधिक पदक किस क्षेत्र में जीता या किस खेल में जीता? तो आंसर हो जाएगा निशानेबाजी में। दोस्तों भारत राष्ट्रमंडल खेल 2018 में निशानेबाजी में कुल 16 पदक जीता है, जिसमें सात स्वर्ण, चार रजत और पाँच कांस्य पदक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का वह खिलाड़ी जो राष्ट्रमंडल खेल में निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीता है या भारत को स्वर्ण पदक दिलाया है? आंसर हो जाएगा जीतू राय, अनिस भानवाला, संजीव राजपूत, मनु भाकर, हिना सिंधु, तेजस्विनी सावंत तेजस्विनी सावंत और श्रेयसी सिंह। ये सात खिलाड़ी है जो भारत को निशानेबाजी में स्वर्ण पदक दिलाया है। अगला सवाल है, भारत का वह खिलाड़ी जो जीता है? तो आंसर है सुमित मलिक, राहुल आवारे, बजरंग पुनिया, सुशील कुमार और विनेश फोगाट। दोस्तों ये पांच खिलाड़ी हैं जो कि भारत को कुश्ती में स्वर्ण पदक दिलाया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का वह खिलाड़ी भारत का वह खिलाड़ी जो राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत तोलन में स्वर्ण पदक जीता है या भारत को स्वर्ण पदक दिलाया है? तो आंसर हो जाएगा सतीश कुमार, शिवलिंग बैंकेट, राहुल रंगवाला, मीरा चानू, संगीता चानू और पूनम यादव। ये छह खिलाड़ी हैं जो कि राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत को भारत तोलन में स्वर्ण पदक दिलाया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा एग्जाम में कि भारत को भारत्तोलन में स्वर्ण पदक, कुल कितने स्वर्ण पदक आया है या कितने स्वर्ण पदक जीता है? तो छः स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का वह खिलाड़ी जो राष्ट्रमंडल खेल 2018 में मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक जीता है? तो आंसर हो जाएगा गौरव सोलंकी। दोस्तों गौरव सोलंकी, विकास कृष्णा और एमसी मैरी कॉम, ये तीन खिलाड़ी हैं जो कि भारत को मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक दिलाया है, या ये तीन खिलाड़ी है जो कि भारत यानी कि मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का वह खिलाड़ी जो टेबल टेनिस में स्वर्ण पदक जीता है? तो आंसर हो जाएगा भारत भारत के पुरुष वो महिला टीम और मनिका बात्रा, ये दो यानी कि भारत को टेबल टेनिस में टोटल दो स्वर्ण पदक आया है। पहला तो भारत की पुरुष वो महिला टीम और दूसरा मनिका बात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का वह खिलाड़ी जो बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता है? तो आंसर हो जाएगा मिश्रित टीम स्पर्धा। दोस्तों भारत मिश्रित मिश्रित टीम स्पर्धा में और एक पदक, एक स्वर्ण पदक जीता है और दूसरा साइना नेहवाल ने भारत को स्वर्ण पदक दिलाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की भारत की तरफ से राष्ट्रमंडल खेल 2018 के एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक किसने जीता? भारत की तरफ से राष्ट्रमंडल खेल 2018 में एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो आंसर हो जाएगा नीरज चोपड़ा। और नीरज चोपड़ा जो है किस क्षेत्र में यानी कि भारत को स्वर्ण पदक दिलाया? तो भाला फेंक में। पूछा जाएगा एग्जाम में कि नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? तो आंसर हो जाएगा भाला फेंक से। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। एमटीएस एग्जाम में पूछा गया था कि नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? तो भाला फेंक से। और लास्ट क्वेश्चन है, बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन कहाँ होगा? तो आंसर हो जाएगा बर्मिंघम, इंग्लैंड में। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और जितने भी क्वेश्चन था महा वी क्वेश्चन था, सिलेक्टेड क्वेश्चन था, तो आप इस क्वेश्चन का नोट्स जरूर बना लें, क्योंकि इस क्वेश्चन इस वीडियो से जरूर क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम में। और ये ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपडेट करूँ आप आसानी से देख सकें। और दोस्तों आप यानी कि डेली बेसिस पे वीडियो अपडेट किया जाएगा। कुछ प्रॉब्लम था जिसकी वजह से मैं डेली बेसिस पे वीडियो अपडेट नहीं कर पा रहा था, तो वो प्रॉब्लम सारी प्रॉब्लम सोल्व हो गई है। जिस अब मैं डेली अपडेट करूँगा, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब हुआ है उसे मेंटेन करने का प्रयास करूँगा। तो आप क्यूज में भाग जरूर लें। क्यूज का टाइम है आठ से दस। Thank you इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.